सब्सक्राइब कीजिए होम मेट सॉलुशन्स को और बेल आइकन को दबाईए हेल्थ टिप्स और होम रेमेडिस सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका होम मेट सॉलुशन्स में फिर एक नए वीडियो के साथ दोस्तों जब हमारा जन्म होता है तो हमारा शरीर पिचोत्तर प्रतिशत पानी से बना होता है लेकिन बढ़ती उम्र के साथ साथ यह पानी कम होता जाता है वैस क्याने के एडल्ट होने के बाद एक सामन्य पूरुश के शरीर में पानी की मातरा सहाट प्रतिशत होती है लगभग 25 प्रतिशत तक पानी से बने होते हैं वही हमारे फेफडों में लगभग 83 प्रतिशत पानी मौझुद होता है लेकिन पूरे शरीर में सबसे ज़्यादा पानी हमारी सेल्स यानि की कोशिकाव में मौझुद होता है आपको जानकर हैनानी होगी कि हमारी हड़ियां जो की पूरी तरह सक्त और सूखी दिखाए देती है उनके अंदर भी 31 प्रतिशत तक पानी होता है इस तरह से कुल मिला कर अगर देखा जाए तो हमारे शरीर में सबी अंगों को अपना काम सही तरह से करने के लिए पानी की जरूरत पड़ती ही है और इसी वज़े से एक व्यक्ति चाहे खाना खाए बिना लंबे समय तक रह ले लेकिन पानी पिये बिना एक दिन भी नहीं रह सकता पानी हमारे शरीर के लिए इतना अधिक जरूरी होने की वज़े से हमें इस से जुड़े नियमों का पालन करना बहुत आवशक हो जाता है क्योंकि पानी पीने का तरीका, पानी पीने का समय और पानी पीने की मातरा का हमारे शरीर पर अच्छा और बुरा दोनों तरह से असर पड़ता है हमें रोजाना कितना पानी पीना चाहिए किस तरह पानी पीना चाहिए किस समय पर और कैसा पानी पीना चाहिए इन सबी बातों का हमें पता होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि पानी से जुड़े किसी भी तरह के नियम में लापरवाही बरतने से हमारे शरीर को बहुत ज्यादा नुकसान होता है जोडों में दर्द, कब्स, माईग्रेन, तवचा पर दाग दब्बे और पिंपल्स होना, बालों का जढ़ना, लगातार पेट और आतों से जुड़ी समस्याय बने रहना, भोजन का ठीक तरह से न पचना, शरीर में कमजोरी और आलस रहना, रात में अच्छी नीन न आना, कि जलतियों के कारण होती है, आज कल कई लोग इन समस्यायों से केवल इसलिए परिशान है, क्योंकि वह जाने अंजाने पानी पीने से जुड़ी हुई जरूरी बातों पर ध्यान नहीं दे रहे होते हैं, और शरीर में हो रही किसी भी तरह की बिमारी के ठीक नहीं होने की और तवचा जवान बनी रहती है, पेट हमेशा साफ रहता है और स्किन हमेशा ग्लो करती रहती है, और इतना ही नहीं, कई तरह की बिमारीयों को केवल पानी पीने का तरीका बदल देने से पूरी तरह ठीक किया जा सकता है, और सिर्फ और सिर्फ पानी की मदद से ही बिना लाइट और एक्सेस के एक महिने में 5 किलो से जादा वजन घटाया जा सकता है। पानी पीने से जुड़े हुए नियम वैसे तो बहुत आसान है निकिन इनके फायदे अद्भूत है। आईए जानते हैं हमें पानी कैसे और कितनी मातरा में पीना चाहिए, कब कब और किस तरह पीना चाहिए और अलग-अलग समस्याओ से किवल पानी के इस्तमाल से कैसे चुटकारा पाया जा सकता है। दिन भर में पानी पीने की मातरा हर व्यक्ति के शरीर के आकार, वजन, फिजिकल एक्टिविटी और मौसम पर निर्भर करती है। अगर आप रोजाना सुभा या शाम के समय वर्काउट करते हैं, तो उस थिती में पानी की मातरा को थोड़ा बढ़ा देना चाहिए। पानी पी रहे है या नहीं, इसे पेशाब यानि की यूरीन के कलर से पहचाना जा सकता है। अगर आपके पेशाब का रंग पीला है, तो यह निशानी है कि आपका शरीर दिहाइडरेटेट है। और आपको पानी पीने की आवशकता है। वही अगर आपकी यूरीन का कलर पानी के तरह साफ होता है, तो यह दर्शाता है कि आपकी बॉड़ी पूरी तरह हाइडरेटेड है। हमें पानी कब-कब पीना चाहिए, इससे ज़ादा ध्यान देने वाली बात यह है कि हमें पानी कब नहीं पीना चाहिए, क्योंकि गलत समय पर पानी पीने से हमारे शरीर पर सबसे ज़ादा बुरा प्रभाव पड़ता है। खाली पेट पानी पीने से हमारे पेट और आतों की अच्छी तरह से सफाई होती है। और इस तरह दिन भर में धाई से लेकर तीन लिटर पानी पीने के लिए सुबह खाली पेट दो गलास याने की पांसो एमेल एक गलास नाष्टे के आदे गंटे बाद एक एक गलास दिन के खाना खाने के 40 मिनिट पहले और 40 मिनिट बाद दो गिलास पानी शाम के समय एक गंटे के अंतराल में और एक गिलास रात के खाने के 40 मिनिट पहले और 40 मिनिट बाद पीए इसके अलावा अगर आप रोजाना जिम या वरकाउट करते हैं या आपकी जौब में बाहर गुमना, चलना, फिनना या शारीरी काम करना शामिल है तो काम करने के दोरान बीच बीच में आदा आदा गलास करके लगभग दो गलास पानी ज़रूर पीएं यह तो हो गई बात हमें कब कब पानी पीना चाहिए अब जानते हैं हमें पानी कब नहीं पीना चाहिए कभी भी खाना खाने के तुरन पहले या तुरन बात पानी ना पीए क्योंकि ऐसा करने से खाया हुआ भोजन ज़्यादा पतला हो जाता है और खाना ठीक से नहीं पच पाता जब हम खाना खाते हैं तो खाना खाने के पहले निवाले के साथ ही उस खाय हुए भोजन को पचाने के लिए हमारे पेट में digestive juices याने की पाचकरस बनना शुरू हो जाते हैं अगर आपका दिन भर बैठने का काम है तो खाना खाने के तुरन बाद पानी पीने की वज़े से बनी गैस हमारे शरीर के दूसरे अंगो में भी जाकर जमा हो सकती है जिसकी वज़े से समय के साथ साथ पेट, सर और जोडों में दर्द रहने की समस्या होने लगती है पेट का खाना नहीं पचने की वज़े से जो सबसे बड़ी समस्या होती है वह है ऐसिडीटी और जो लोग लगातार खाना खाते ही पानी पी लेते हैं उन्हें लंबे समय तक पेट में जलन और ऐसिडीटी की समस्या का सामना करना पढ़ता है अगर लगातार पेट का खाना ठीक तरह से नहीं पचे तो इसके चलते शरीर में कोलेस्टरॉल भी बढ़ने लगता है और साथ ही यहाँ शरीर में यूरिक एसिट की मातरा को भी बढ़ाता है इसलिए कभी भी खाना खाने की तुरन बाद या पहले पानी न पिए हमेशा खाना खाने के 40 मिनिट से 1 घंटे बाद ही पानी पिए अगर आप बहुत ज़ादा सुखा भोजन करते हैं तो खाना खाने की तुरन बाद 2-3 घुट पानी पिया जा सकता है लेकिन फिर भी अगर आपको जादा पानी पीने का मन करें तो पानी पीने की जगा छांच, निम्बू पानी या सीजनल फॉलो का जूस पिया जा सकता है। इसके साथी रात की भोजन के बाद पानी की जगा दूद का सेवन करें। जब भी आप सुभा के समय खाली पेट पानी पीएं तो हमेशा इसे पेशाप करने के पहले ही पी लें। और ठीक इसी तरह दिन में हर समय पानी पेशाप करने के तुरंद बाद कभी ना पीएं। क्योंकि जब हम पेशाप करते हैं तो हमारे शरीर के अंदुरूणी अंग तेजी से सिकूडते हैं। और ऐसी स्थिति में तुरंद पानी पी लेने से अंदुरूणी अंग और नसे कमजोर होती है। जिसकी वज़े से धीरे धीरे पेशाब ना रोक पाने और पानी ठीक से ना पचने की समस्या पेदा हो जाती है और पानी पीते ही बार-बार पेशाब आने लगती है चाई या कॉफी जैसी गरम चीजों के तुरंद बाद थंडा पानी ना पिये क्योंकि ऐसा करने से हमारे गले और टॉंसिल्स को नुकसान पहुचता है ठीक इसी तरह थंडी ताशिर वाले फल, खटे फल या जिनमें पहले से ही अधीक मातरा में रस पाया जाता है उन्हें खाने के तुरंद बाद पानी पीना अवाइट करें क्योंकि पानी पीलेने से वह हमारे पेट में पूरी तरह पच नहीं पाते जिसकी वज़े से सर्दी खासी और पेट खराब होनी की संभावना काफी जादा बढ़ जाती है पानी हमेशा धीरे-धीरे पीना चाहिए ठीक उसी तरह जिस तरह चाई या कॉफी पी जाती है पानी पीते समय उसे पहले थोड़ी देर के लिए अपने मूँ में रखें और फिर निगलें यहाँ पानी पीने का सबसे बहतर तरीका है और जो लोग इस तरीके की आदट डाल लेते हैं उनके शरीर में कभी भी किसी भी दरह की भीमारी नहीं आती क्योंकि थोड़ा थोड़ा पानी पीने से पानी के साथ मूँ की लार भी पेट के अंदर जाती है और यह तरीका सबसे जादा सुबह के समय फाइदे मन होता है कभी भी जल्दी जल्दी पानी ना पीएं और एक ही बार में बहुत सारा पानी ना पीएं क्योंकि हमारे शरीर की एक बार में किवल एक गलास याने की 200 से 200 मेल पानी पचाने की शमता होती है अगर आप ज़ादा पानी पीने के चक्कर में एक ही बार में जल्दी जल्दी एक गलास से ज़ादा पानी पी लेंगे तो ऐसा पिया गया पानी हमारी शरीर को पूरी तरह नहीं लगता और पेशाप के जरीए बहुत जल्दी भार निकल जाता है इसलिए हर 40 मिनिट या एक गंटे के अंतराल में एक गलास पानी सिप सिप करके पीएं और गिलास या बोतल में मूँ लगा कर पीएं कभी भी गर्दन उपर करके जल्दी जल्दी एक साथ बहुत सारा पानी न गटके और साथ ही हमेशा पानी बैट कर ही पीएं खड़े खड़े या चलते हुए पानी न पीएं क्योंकि ऐसा करने से पानी शरीर में तेजी से प्रवेश करता है और उपर से पीने की वज़े से यह अपने साथ बहुत सारी गैस को भी शरीर में ले जाता है जिससे कि शरीर के अंद्रूणी अंगों में दबाव और खिच लेवल कंट्रोल रखता है और पेट के एसिट को शांद करता है और इतना ही नहीं पानी के साथ साथ मुह की लार भी शरीर के अंदर जाने से हमारा पाचन अच्छा रहता है और पेट में चर्वी जमान नहीं होती वहीं दूसरी तरफ अगर आप जल्दी जल्दी या रहकर पानी पीते हैं तो इससे हमारे शरीर के अंदरुणी अंग और नसे कमजोर होते हैं शरीर में गैस की मातरा भड़ती है जो की बाद में जोडों में दर्द भी पैदा करने लगती है चाहे कितनी भी जादा गर्मी पड़ रही हो कभी भी फ्रिच का बहुत जादा ठंडा पानी या बर्फ का पानी न पीए हमेशा सामाने तापमान का या हलका ठंडा पानी ही पीए कई लोगों को लगता है कि फ्रिच का बहुत जादा चिल वाटर या बर्फीला पानी हमारे शरीर में ठंड़क पहुचाता है बलकि ऐसा नहीं है बर्फ का पानी जब हमारे शरीर मजाता है तो शुरुवात में वह ठंडा होता है लेकिन कुछी देर में वह बहुत ज़ादा गरम हो जाता है जो कि हमारे शरीर को ठंडा करने के वज़ाए गर्म करने लगता है थंड़ पानी पीने के बहुत कम फाइदे होते हैं जो लोग हमेशा थंड़ पानी पीना पसंद करते हैं उनके शरीर में पानी के साथ साथ खाना भी ठीक तरह से नहीं पच्छता और साथ ही सर में दर्द, अपअचन और कब्स आदी जैसी समस्या ज़ादा ठंडा पानी पीने की वज़े से हो सकती है इसलिए हमेशा ठंडा पानी पीने की जगा सामन ये तापमान का ही पानी पीए या फिर हलका गरम करके पीए ठंड और बारिश के मौसम में गरम पानी पीने से हमारी शरीर को कई तरह के लाब मिलते हैं क्योंकि गरम पानी पीने से बोजन जल्दी पच्छता है और खासकर जिल लोगों को अक्सर कब्स या जोड़ों में दर्द रहता है उन्हें हमेशा हलका गरम पानी ही पीना चाहिए गरम पानी पीना सर्दी जुखाम और साइनस की समस्या में बहुत लापकारी होता है लेकिन जिल लोगों को एशिडिटी या हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है वह लोग गरम पानी का सेवन ना करें दोस्तो पानी पीने से जुड़ी हुई इतनी बाते सुनने में थोड़ी ज़ादा लगती है लेकिन विश्वास माने यह सबी नियम इतने साधा रण है कि मात एक हवते तक अगर आप इन नियमों का पालन करते हैं तो धिरे धिरे आपको इन तरीकों की आदत पड़ जाएगी और उसके बाद बीना ध्यान दिये ही आप सब कुछ नियमों के अनुसार करने लगेंगे इसी के साथ उम्मीद करता हूँ कि आज कई है वीडियो आपके जीवन में बहुती कारकर सिद्ध हो लाइक कीज़े अगर आपको इवीडियो पसंद आया हो कमेंट कीज़े अगर आपकी कोई राई या फिर कोई सवाल हो और शेर कीज़े उन लोगों से जिने इसकी ज़रुवत है और अन्त में हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद